ये देखिए दोस्तों, तंदूरी रोटी हमारी परफेक्ट ढाबा स्टाइल बनके तैयार हो गई है, वो भी तावा पे। आप भी इसे अब इजीली घर में बना सकते हैं। ढाबा जैसा दिखने के लिए हम इस पर अच्छी तरह बटर लगाएंगे। इस तरीके से तंदूरी रोटी आप घर पे बनाएंगे तो सभी ढाबा जाना छोड़ देंगे। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है और आज हम बनाएंगे बिल्कुल ढाबा स्टाइल तंदूरी रोटी घर पे। तंदूरी रोटी खाना तो सभी को पसंद है, पर आज हम घर पर healthy ढाबा स्टाइल तंदूरी रोटी बनाएंगे। तंदूरी रोटी बनाने के लिए हम लेंगे दो कप गेहूं का आटा और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी और आधा छोटा चम्मच नमक, एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा छोटा चम्मच से भी कम बेकिंग सोडा डालेंगे। और अब सभी सूखे इंग्रेडिएंट को चम्मच से मिला लेंगे, जिससे सभी इंग्रेडिएंट आटे में अच्छी तरह मिल जाए। ये देखिए, यहाँ मैंने सभी इंग्रेडिएंट को अच्छी तरह मिला लिया है और अब हम इसमें एक कप दही ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालकर चम्मच से दही और तेल को भी हम मिला लेंगे। और अब हम चम्मच को क्लीन करके हाथों से आटा लगाएंगे। आटा को हल्के हाथों से इस तरह मिलाते हुए पहले हम सभी इंग्रेडिएंट को अच्छी तरह मिला लेंगे। ये देखिए, यहाँ मैंने हाथ से आटे में सभी इंग्रेडिएंट को अच्छी तरह मिला लिया है। और अब हम आटे को गूंद लेंगे। आटे को गूंदने के लिए यहाँ मैंने एक कप पानी लिया है। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। पानी को हाथ में लेकर के इस तरह फैलाते हुए हम डालेंगे। आटे को हम गूंथ करके मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। ये देखिए, आटा यहाँ मैंने गूंद लिया है, लेकिन ये अभी सॉफ्ट नहीं है। हम इसे इसी तरह मसल मसल के सॉफ्ट बना के तैयार करेंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालकर आटे को हम एक बार फिर से गूंथ लेंगे ताकि आटा हमारा सॉफ्ट बन के तैयार हो। ये देखिए, यहाँ मैंने आटा को गूंद लिया है। अब हम इस पे तेल लगा करके ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। 10 मिनट हो गए हैं, हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए, आटा हमारा सेट हो गया है। आटे को हल्के हाथों से इस तरह मिला करके हम चिकना कर लेंगे।
डो हमारा परफेक्ट लग के तैयार हो गया है। और अब हम इसे तंदूरी रोटी बनाने के लिए छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। ये देखिए, यहाँ मैंने सभी को तोड़ लिया है और चलिए अब हम इसका तंदूरी रोटी बनाते हैं। तंदूरी रोटी बनाने के लिए यहाँ मैंने लोहा का तवा लिया है। तवा को हाई फ्लेम पे गर्म होने देंगे। तंदूरी रोटी बनाने के लिए हम आटे का डो लेंगे और उसे इस तरह गोल घुमाते हुए पेड़ा बना लेंगे। इसे हल्के हाथों से दबा लेंगे और इस पे सूखा आटा लगाएंगे, जिससे ये बेलते समय चिपके ना। और अब हम इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। इसे हम गोल आकार में बेलेंगे। आप इसे अपने पसंद के आकार में भी बेल सकते हैं। ये देखिए, यहाँ मैंने रोटी को अच्छी तरह बेल के तैयार कर लिया है। अब हम इसे हाथों पे लेंगे और इसके एक साइड में पानी लगा लेंगे। पानी को हम अच्छी तरह रोटी पे फैला के लगाएंगे, जिससे तवा पे ये अच्छी तरह चिपक जाए। और चलिए अब हम इसे सेक लेते हैं। ये देखिए, पानी वाले साइड से रोटी को तवा पे मैंने अच्छे से चिपका दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे तंदूरी रोटी को हम अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए दोस्तों, तंदूरी रोटी हमारा फूल गया है। अब इस टाइम पे हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे इस तरह गोल घुमाते हुए तंदूरी रोटी को चारों तरफ से सेक लेंगे। इस तरह तंदूरी रोटी को सेकने से तंदूरी रोटी हमारा बिल्कुल ढाबे स्टाइल बन के तैयार होगा। ये देखिए, तंदूरी रोटी हमारा अच्छे से सिक के तैयार हो गया है। अब हम इसे चम्मच या चिमटा से निकाल लेंगे और ये देखिए, मैं आपको पलट के दिखाती हूँ। और अब हम इस पे बटर लगा लेंगे। ये देखिए, तंदूरी रोटी गरम है। हम इस पे बटर लगा लेंगे ताकि बटर हमारे रोटी पे अच्छी तरह फैल जाए। और अब हम तवा पे से तंदूरी रोटी निकाल लेंगे। ये देखिए, परफेक्ट ढाबा स्टाइल तंदूरी रोटी हमारा बनके तैयार हो गया। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने इसे कट कर लिया है। तंदूरी रोटी काफ़ी गर्म है। मैं इसे पलट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, पीछे तरफ से भी हमारा परफेक्ट बनके तैयार हुआ है। चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इसी तरह हमने सारी रोटी बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए, तंदूरी रोटी को आप पनीर, छोले, आलू दम किसी के भी साथ खाइए, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और आपको मेरी वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।